Hello students, I explained you lesson Akbar and Birbal और फ़र्स्ट वीडियो में मैंने आपको दो पेज एक्सप्लेन कर दिए थे। चलिए आज हम इसके आगे की स्टोरी देखते हैं। What happens in the story, let's see it. तो जिस तरह से यहाँ पिक्चर में दिख रहा है कि Birbal प्रिजन में बैठा हुआ है, क्योंकि Birbal को प्रिजन में Akbar ने डाला है, क्योंकि उसने इन्फॉर्म किए बिना ही एक दिन वो एब्सेंट हो गया था और कोर्ट में नहीं आया था। तो वहाँ पर वो उसको देखने जाता है Akbar कि Birbal की क्या कंडीशन है प्रिजन में। तो there he glanced at Birbal who was looking pale and gloomy. Akbar felt sorry for him. Birbal को देखता है जो Birbal बहुत ज़्यादा कमज़ोर और पेल और ग्लूमी दिखाई देता है। Akbar बहुत ज़्यादा सॉरी फील करता है। Akbar, I will set you I will set you free on one condition. मैं तुम्हें सिर्फ एक ही कंडीशन पर छोड़ूँगा। Birbal didn't say anything and looked at his face. Birbal कुछ नहीं कहता और उसके फेस को देखता रहता है। Akbar, the condition is that you bring me a horse which is neither black nor brown, neither grey nor white in colour. ये कंडीशन ये होगी कि तुम्हें मुझे एक हॉर्स ला के देना पड़ेगा जो ना तो ब्लैक होगा, ना ब्राउन होगा, ना ग्रे होगा और ना वाइट होगा। Birbal thought for a while. Birbal कुछ देर तक सोचता है। If your majesty will let me out of prison, I promise to bring such a horse. अगर आप मुझे प्रिजन से बाहर निकालोगे तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि मैं ऐसा हॉर्स आपको लाकर दूँगा। Akbar, okay, I will set you free and if you promise to bring the horse by the end of this month. मैं तुम्हें फ्री करता हूँ अगर तुम मुझे प्रॉमिस करते हो कि इस मंथ के एंड तक मुझे ऐसा हॉर्स लाकर दोगे। After a week Birbal came back to the emperor. Birbal एक वीक बाद ही एम्पेरर के पास आ जाता है। Birbal, your majesty, I have found the horse that is neither black nor brown nor white nor grey. मैं एक ऐसा हॉर्स लेके आया हूँ जो ना तो ब्लैक है, ना ब्राउन है, ना वाइट है और ना ग्रे है। Akbar, where is it? कहाँ है? Birbal, please send a man to fetch it. आप उसको लाने के लिए एक मैन को प्लीज भेज दीजिए, लेकिन आप उसे ना तो संडे को, ना मंडे को, ना ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, ना फ्राइडे, ना सैटरडे, आप उसे नहीं भेज सकते। आप उसे किसी और दिन ही भेज सकते हो। तो इस तरह से Akbar स्माइल करता है और Akbar Birbal से कहता है, you are very clever and once again I would like you to be my minister. मैं एक बार फिर से तुम्हें अपना मिनिस्टर बनाता हूँ। तो यहाँ पर इस स्टोरी का एंड होता है एंड I hope कि आपको ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग लगी होगी और आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आई होगी। Thank you.